अगर आप भी एक नया स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं तो आज की यह खबर आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आज हम आपको एक ऐसे स्मार्टफोन के बारे में बताने वाले हैं जिसके फीचर्स बहुत ही आकर्षक हैं। वैसे तो बाजार में सभी कंपनी स्मार्टफोन लॉन्च करती है, लेकिन Samsung कंपनी बहुत ही पुरानी और अच्छी कंपनी है। Samsung कंपनी हर साल स्मार्टफोन में कुछ नया फीचर लेकर आती है। हाल ही में Samsung कंपनी ने मार्केट में तहलका मचाया हुआ है। Samsung ने एक नए फोन को लॉन्च किया है जिसे लोग काफी पसंद कर रहे हैं। आइए जानते हैं Samsung के इस नए फोन के बारे में। Samsung कंपनी जल्द ही लॉन्च करेगी एक नया 5G स्मार्टफोन। Samsung कंपनी जल्द ही मार्केट में एक नया फोन लॉन्च करने वाली है जिसका नाम Samsung Galaxy A15 5G है। ये फोन a14 5G का अपग्रेड वर्जन है। कंपनी का कहना है कि अगले साल जनवरी की शुरुआत में भारत में यह फोन पेश किया जाएगा। कंपनी का यह फोन ऑक्टा कोर एक्सिनोस 1330 एसओसी और 5000 mAh बैटरी के साथ आता है। मीडिया रिपोर्टर के मुताबिक पता लगा है कि कंपनी यह फोन 149 डॉलर यानी लगभग 12400 में लॉन्च करेगी। इस फोन में 90 एस का रिफ्रेश रेट दिया गया है, साथ ही इसमें 6.5 इंच की फुल एचडी डिस्प्ले है। काफी धांसू है इस नए फोन के फीचर्स। अगर हम इसकी इनबिल्ट स्टोरेज की बात करें तो इस फोन में 128 जीबी का इनबिल्ट स्टोरेज है, जिसे माइक्रो एसडी कार्ड के जरिए 1 टीबी तक बढ़ाया जा सकता है। इस स्मार्टफोन में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया जा रहा है, जिसमें 50 मेगापिक्सल का primary sensor, ultra wide angle lens के साथ 5 मेगापिक्सल का सेंसर और 2 मेगापिक्सल का तीसरा सेंसर मौजूद है। सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए फ्रंट कैमरा भी दिया गया है। Samsung Galaxy A15 में 25 वोल्ट का वायर्ड फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ 5000 mAh की बैटरी दी जा रही है।